स्टूडेंट्स, हमने सेंटर ऑफ मास के सम्स आगे जो किए थे उसमें 1 डायमेंशन एंड 2 डायमेंशन में सेंटर ऑफ मास कैसे फाइंड आउट होता है वो हमने सीखा था। अब आगे थोड़े टफ सम्स हम करेंगे सेंटर ऑफ मास के बारे में। तो आपने आगे सीख लिया था सेंटर ऑफ मास ढूँढने का जो तरीका होगा, सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट्स, वो होगा X C M equals to M one X one plus M two X two up to M N X N divide by M one plus M two up to M N. यहाँ पे सेंटर ऑफ मास का एक्स कोऑर्डिनेट अगर ढूंढना है आपको तो आप इस तरह से ढूंढ पाओगे। इसी तरह से वाई कोऑर्डिनेट भी ढूंढ सकते हो, इसी तरह से Z coordinate Z C M भी ढूंढ सकते हो। तो Y C M and Z C M, इसी तरह से आप Y C M and Z C M ढूंढ सकते हो। और सेंटर ऑफ मास का कोऑर्डिनेट अगर आपको चाहिए फाइनल कोऑर्डिनेट, तो आप R C M equals to X C M comma Y C M comma Z C M, आप इस तरह से सेंटर ऑफ मास का कोऑर्डिनेट ढूंढ सकते हो 3 डायमेंशन में। अगर 2 डायमेंशन हुआ तो कोई भी दो कोऑर्डिनेट जो आपको दिए वो ढूँढने पड़ेंगे। तो यहाँ पे सेंटर ऑफ मास ढूंढना बहुत ही इजी है जो आपने आगे सीख लिया है। फिर सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी अगर ढूंढनी है तो आपको मालूम था सेंटर ऑफ मास की velocity V C M equals to पहले पार्टिकल का मास पहले पार्टिकल की वेलोसिटी प्लस दूसरे पार्टिकल का मास दूसरे पार्टिकल की वेलोसिटी, फिर एन पार्टिकल का मास एन पार्टिकल की velocity divide by M one plus M two up to M N. ये आप देख सकते हो, ये है सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी का फॉर्मूला। फिर सेंटर ऑफ मास का अगर एक्सेलरेशन चाहिए तो भी आपको मालूम है पहले पार्टिकल का मास पहले पार्टिकल का एक्सेलरेशन, दूसरे पार्टिकल का मास दूसरे पार्टिकल का एक्सेलरेशन, एन पार्टिकल का मास और यहाँ पे एन पार्टिकल का acceleration divide by total mass M one plus M two up to M N. ये फॉर्मूला आपने पढ़ लिए थे। फिर मोमेंटम की बात होगी तो मोमेंटम में क्या होगा? आपको मालूम है total momentum. Total momentum means total mass और सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी, जिसको आप बोलते हो टोटल मोमेंटम। टोटल मोमेंटम वो कैसे मिलता है? कोई भी सिस्टम का टोटल मोमेंटम मीन्स पहले पार्टिकल का मोमेंटम, दूसरे पार्टिकल का मोमेंटम, ये सब आप ऐड कर दोगे तो आपको मिल जाएगा टोटल मोमेंटम। और उसी तरह से सिस्टम पे लगने वाला टोटल फोर्स चाहिए, टोटल फोर्स, तो वो मिलेगा आपको पहले पार्टिकल पे लगने वाला फोर्स प्लस दूसरे पार्टिकल पे लगने वाला force up to N particle पे लगने वाला फोर्स, ये आपको देगा total force of the system. ये आपको टोटल फोर्स देगा सिस्टम पे लगने वाला टोटल फोर्स, जिसको आप इस तरह से भी लिख सकते हो, total mass into centre of mass का acceleration. Total mass of the system into centre of mass का एक्सेलरेशन, ये आपको क्या दिखाएगा? टोटल फोर्स, सिस्टम पे लगने वाला टोटल फोर्स दिखाएगा। तो ये सभी फॉर्मूला तो आपने आगे पढ़ लिए हैं। अब इसकी हेल्प से हम यहाँ पे आगे सम्स करेंगे। देखो यहाँ पे मैं आपको आ, जो सम बताने जा रहा हूँ, देखो बहुत ही इजी सम्स होंगे, लेकिन आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा यहाँ पे कि मैं कौन सा फॉर्मूला कब अप्लाई करूँ। देखो यहाँ पे मान लो कोई भी दो व्हीकल, एग्जाम्पल 1, मान लो कोई भी दो व्हीकल ये रास्ते पे खड़े हैं, ये एक रास्ता दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे एक रास्ता दिया हुआ है, उसके ऊपर दो व्हीकल खड़े हैं। यहाँ पे व्हीकल ए, ये है व्हीकल ए। अब दूसरा व्हीकल जो होगा वो भी राइट डायरेक्शन में ही जा रहा है, ये दूसरा व्हीकल है, वो भी राइट डायरेक्शन में जाएगा और पीछे वाला व्हीकल भी राइट डायरेक्शन में जाएगा। तो अभी क्या है देखो बच्चों, ये फर्स्ट व्हीकल यहाँ पे स्टार्टिंग में खड़ा है ये जगह पे, जिसको हम बोलेंगे x equals to 0, और ये व्हीकल यहाँ से 100 मीटर डिस्टेंस पे दूर खड़ा है, तो इसका जो कोऑर्डिनेट होगा उसको हम बोलेंगे x equals to 100 metre.
तो ये कहाँ पे खड़ा है? ज़ीरो पे, और ये कहाँ पे खड़ा है? हंड्रेड मीटर दूर। तो इसका कोऑर्डिनेट एक्स वन होगा, इसका कोऑर्डिनेट एक्स टू होगा। लेकिन ये कब है? ये सिचुएशन है t equals to zero second पे। ये सिचुएशन है t equals to zero second पे। फिर क्या होगा बच्चों? ये पीछे वाला जो व्हीकल है, उसकी स्पीड v1 पीछे वाला जो व्हीकल है, उसकी स्पीड v1 यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ ten metre per second. Ten metre per second है, पीछे वाले व्हीकल की स्पीड है टेन मीटर पर सेकेंड। और आगे वाला जो व्हीकल है, उसकी स्पीड है v2 two equals to eight metre per second. आगे वाला जो व्हीकल है, उसकी स्पीड एट मीटर पर सेकेंड है। अब होगा क्या? T equals to three second पे। T equals to three second पे आपको यहाँ पे ढूंढना होगा सेंटर ऑफ़ मास का कोऑर्डिनेट। सेंटर ऑफ़ मास कहाँ पे होगा? T equals to three second पे आपको सेंटर ऑफ़ मास कहाँ पे होगा वो ढूंढना है। और t equals to three second पे आपको velocity of centre of mass, centre of mass की वेलोसिटी क्या होगी वो भी ढूंढनी है। यहाँ पे देखो मैंने क्या दिया आपको, दो चीज ढूँढने के लिए दी है। T equals to three second पे सेंटर ऑफ़ मास की पोजीशन ढूंढनी है और सेंटर ऑफ़ मास की वेलोसिटी ढूंढनी है। कब? T equals to three second पे। दूसरी एक बात याद रखना, ये जो फ़र्स्ट व्हीकल है उसका जो मास है वो है थाउज़ेंड किलोग्राम, और यहाँ पे जो दूसरा व्हीकल है उसका जो मास है एम टू वो है यहाँ पे eight thousand kilogram, eight thousand kilogram. समझ में आ रहा है बच्चों? देखो यहाँ पे ये जो पीछे वाला व्हीकल है थाउज़ेंड किलोग्राम का, आगे वाला व्हीकल है एट थाउज़ेंड किलोग्राम का है, और पीछे वाला व्हीकल है वो है जीरो कोऑर्डिनेट पे, आगे वाला व्हीकल है हंड्रेड मीटर दूर, तो इसका कोऑर्डिनेट हुआ हंड्रेड मीटर। समझ में आ रहा है? और ये वन डायरेक्शन में, वन डायमेंशन में हो रहा है, देखो एक्स एक्सिस में, तो यहाँ पे वाई एक्सिस और जेड एक्सिस हम नहीं लेंगे, सिर्फ ये एक्स एक्सिस पे मोशन हो रही है। तो अभी यहाँ पे आपको ढूंढना है t equals to three second पे इसका सेंटर ऑफ मास, ये सिस्टम का सेंटर ऑफ मास, और t equals to three second पे ये सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी। और आपको तीसरा ढूंढना है यहाँ पे T equals to zero second पे सेंटर ऑफ मास ढूंढना है। T equals to zero second पे भी सेंटर ऑफ मास ढूंढना है। T equals to three second पे भी सेंटर ऑफ मास ढूंढना है। और t equals to three second पे velocity of centre of mass भी ढूंढना है। तीन चीज आपको ढूंढनी है यहाँ पे, ये फर्स्ट, ये सेकंड और यहाँ पे ये है थर्ड। तीन चीज आपको यहाँ पे ढूंढनी है। चलो अब हम यहाँ पे कैसे ढूंढेंगे, तो यहाँ पे सबसे पहले t equals to zero second की बात होगी, t equals to zero second की, और आपको सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होगा उसकी पोजीशन चाहिए, तो वो होगा तो एक्स एक्सिस पे ही। तो आप फॉर्मूला यूज करोगे X C M equals to M one X one plus M two X two upon M one plus M two, और इसके अंदर वैल्यू पुटअप करोगे। जैसे यहाँ पे M one thousand kilogram, X one zero plus M two eight thousand kilogram, X two hundred divide by thousand plus eight thousand आप यहाँ पे रखोगे, सिंप्लीफाई करोगे तो आपको आंसर मिलेगा eighty eight point eighty eight metre. Means यहाँ ओरिजिन से, यहाँ से एक्स इक्वल्स टू जीरो से कितने दूर, eighty eight point eighty eight metre दूर यहाँ पे सेंटर ऑफ मास होगा। समझ में आ रहा है? इतना दूर, इतना दूर यहाँ पे सेंटर ऑफ मास होगा एक्स इक्वल्स टू जीरो से इतना दूर यहाँ पे eighty eight point eighty eight metre दूर सेंटर ऑफ मास होगा। अब t equals to, t equals to three second पे, t equals to three second पे आपको सेंटर ऑफ मास चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, देखो t equals to three second की बात होगी तो थ्री सेकेंड के बाद ये कार की पोजीशन भी चेंज हो जाएगी, ये आगे दूसरा व्हीकल है बस, उसकी पोजीशन भी चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको ढूंढना होगा थ्री सेकेंड के बाद ये दोनों की पोजीशन। पहले आपको क्या ढूंढना होगा, थ्री सेकेंड के बाद ये दोनों की पोजीशन। तो अब यहाँ पे क्या होगा, ये दोनों ही व्हीकल कांस्टेंट स्पीड से जा रहे हैं, इसकी स्पीड टेन है, इसकी स्पीड एट है। तो बहुत सिंपल सी बात है बच्चों, यहाँ पे जो फर्स्ट व्हीकल है, फर्स्ट व्हीकल, फर्स्ट व्हीकल की पोजीशन जो होगी एक्स वन, वो क्या होगी, तो देखो ये फर्स्ट व्हीकल एक सेकंड में दस मीटर जा रहा है, तो दो सेकंड में बीस मीटर जाएगा और तीन सेकंड में थर्टी मीटर जाएगा। तो ये व्हीकल थर्टी मीटर आगे बढ़ चुका है। तो at three second, at t equals to three second, at t equals to three second, ये जो पीछे वाला जो व्हीकल है वो थर्टी मीटर आगे चला जाएगा, तो उसकी पोजीशन हो जाएगी x one equals to thirty metre. फिर दूसरे व्हीकल की बात करेंगे, सेकेंड व्हीकल की बात करेंगे तो जो सेकेंड व्हीकल होगा वो 8 की स्पीड से जा रहा है, तो एक सेकेंड में 8 मीटर जाएगा, दो सेकेंड में 16 मीटर और तीन सेकेंड में 24 मीटर ये आगे जाएगा। तो अभी वो कहाँ पे खड़ा है? अभी वो 100 पे खड़ा है, उसमें 24 ऐड कर दोगे तो ये सेकेंड व्हीकल की पोजीशन 124 मीटर आ जाएगी। समझ में आ रहा है बच्चों? तो यहाँ पे क्या होगा, फर्स्ट व्हीकल की पोजीशन 30 मीटर पे होगी, उसका कोऑर्डिनेट कहाँ पे होगा? 30 मीटर पे। सेकंड व्हीकल की पोजीशन होगी 124 मीटर पे। अब आपको t equals to three second पे, t equals to three second पे सेंटर ऑफ मास की पोजीशन चाहिए, एक सी एम चाहिए। लेकिन अब यहाँ पे जो एक सी एम चाहिए वो कब मिलेगा? T equals to three second पे। तो same formula M one X one plus M two X two upon M one plus M two. अब यहाँ पे आप वैल्यू पुटअप करोगे तो एम वन जो होगा वो थाउजेंड है, एक्स वन थर्टी है, एम टू जो है वो है एट थाउजेंड और X two one twenty four है। डिवाइड बाय यहाँ पे लिखना पड़ेगा थाउजेंड प्लस एट थाउजेंड। समझ में आ रहा है बच्चों? तो अब या इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो आपको यहाँ पे आंसर मिलेगा one one three point five five, one one three point five five metre. तो आपका सेंटर ऑफ मास अब t equals to three second पे यहाँ पे पड़ा होगा। सिंपल सी बात है, देखो बच्चों ये समझ में आ रहा है। तो t equals to three second पे सेंटर ऑफ मास चेंज हो गया है, क्योंकि ये दोनों ही व्हीकल, दोनों ही व्हीकल जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो उसका जो सेंटर ऑफ मास था यहाँ पे पहले, ये दोनों ही व्हीकल जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो वैसे वैसे ये सेंटर ऑफ मास भी डिस्प्लेस होगा और उसकी पोजीशन भी चेंज होगी। तो सेंटर ऑफ मास पहले कहाँ पे था? सेंटर ऑफ मास पहले था 88.88 मीटर पे। फिर सेंटर ऑफ मास कहाँ पे आ गया? T equals to three second पे सेंटर ऑफ मास आ गया 113.55 मीटर पे। समझ में आ रहा है? तो सेंटर ऑफ मास अपनी जगह से डिस्प्लेस हो रहा है। देखो तो सेंटर ऑफ मास जब अपनी जगह से मूव हो रहा है तो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी भी होगी। तो चलो अब हम ये ढूंढेंगे सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी क्या होगी। देखो at t equals to three second At t equals to three second three second पे आपको क्या चाहिए? सेंटर ऑफ़ मास की वेलोसिटी चाहिए। तो चलो यहाँ पे सेंटर ऑफ़ मास की जो वेलोसिटी होती है, उसका फॉर्मूला क्या है? V C M equals to V C M equals to M one V one plus M two V two divide by M one plus M two ये सेंटर ऑफ़ मास की जो वेलोसिटी होगा वेलोसिटी उसका एक फॉर्मूला यहाँ पे। तो आप देख सकते हो आप यहाँ पे यहाँ पे फ़र्स्ट ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी v1 constant है, दूसरे ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी v2 भी कांस्टेंट है। तो कोई भी सेकंड ले लोगे आप t equals to three second four second five second कोई भी सेकंड ले लोगे तो पहले ऑब्जेक्ट और दूसरे ऑब्जेक्ट की जो वेलोसिटी है, यहाँ पे 10 मीटर पर सेकंड और ये 8 मीटर पर सेकंड वो तो कांस्टेंट रहने वाली है। तो यहाँ पे आप क्या करोगे डायरेक्ट वेलोसिटी की वैल्यू पुटअप कर दोगे तो फ़र्स्ट ऑब्जेक्ट का मास जो है, वो है थाउज़ेंड और उसकी वेलोसिटी जो है वो है टेन दूसरे ऑब्जेक्ट का मास है एट थाउज़ेंड और उसकी जो वेलोसिटी है वो है eight divide by thousand plus eight thousand. अब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आपको यहाँ पे आंसर मिलेगा eight point two two metre per second. तो सेंटर ऑफ़ मास जो होगा उसकी वेलोसिटी 8.22 मीटर पर सेकेंड यहाँ पे आपको मिल गई। देखो, समझ में आ रहा है बच्चों? तो यहाँ पे आपने जो सम कैलकुलेट किया वो t equals to zero second पे सेंटर ऑफ़ मास की पोजीशन ढूंढी, t equals to three second पे सेंटर ऑफ़ मास की पोजीशन ढूंढी और t equals to three second पे आपने सेंटर ऑफ़ मास की वेलोसिटी भी ढूंढ ली। समझ में आ रहा है? ये तीन चीज आपने ढूंढ ली। यही सम आप कैलकुलेट करो। मैं यहाँ पे आपको थोड़ा डेटा चेंज करके दे रहा हूं। देखो, यही सम आप कैलकुलेट करो, ट्राई करो, मेथड सेम रहेगी। इसमें मैं थोड़ा डेटा चेंज कर देता हूं। यहाँ पे देखो, मैं एक एक्स्ट्रा दे रहा हूं डेटा, मास m1 दिया हुआ है 750 किलोग्राम। थोड़ा डेटा चेंज करके दे रहा हूं। मास m1 750 kilogram है, मास m2 जो है वो दिया हुआ है 6000 किलोग्राम। फिर m1 first object की वेलोसिटी कांस्टेंट है जो दी हुई है यहाँ पे 4 मीटर पर सेकेंड, और दूसरे ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी जो दी हुई है यहाँ पे वो भी कांस्टेंट है 3 मीटर पर सेकेंड। यहाँ पे 3 मीटर पर सेकेंड ये कांस्टेंट है दोनों दोनों ही वेलोसिटी। अब आपको यहाँ पे ढूंढना होगा t equals to zero second पे एक सीएम। और ये दोनों ऑब्जेक्ट के बीच का जो डिस्टेंस है, दोनों ऑब्जेक्ट के बीच का जो इनिशियल डिस्टेंस, स्टार्टिंग का डिस्टेंस जो है, इनिशियल डिस्टेंस, इनिशियल डिस्टेंस वो है 100 मीटर। वो 100 मीटर रखा है। इनिशियल डिस्टेंस कितना रखा है? 100 मीटर। अब x इक्वल्स टू 0 पे आपको सेंटर ऑफ मास की पोजीशन चाहिए और t equals to 2 second पे, t equals to 2 second पे आपको सेंटर ऑफ मास की पोजीशन और सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी, ये दोनों ही चाहिए। समझ में आ रहा है? यहाँ पे मैंने क्या किया हुआ है, मास दे दिया दोनों ऑब्जेक्ट का, दोनों की वेलोसिटी कांस्टेंट है वो दे दी है, दोनों ऑब्जेक्ट के बीच का डिस्टेंस कितना है, दोनों ऑब्जेक्ट के बीच का डिस्टेंस 100 मीटर दे दिया है। फिर t equals to 0 second पे सेंटर ऑफ मास की पोजीशन चाहिए, t equals to 2 second पे सेंटर ऑफ मास की पोजीशन और सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी चाहिए। ये आप ढूंढो और इसका आंसर हम डिस्कस करेंगे। चलो अब मैं एक दूसरा सम आपको यहाँ पे कैलकुलेट करके बता रहा हूं। देखो एक दूसरा सम आपको कैलकुलेट करके बताऊंगा इसी तरह से। ये आप अभी ये सम पूरा देख लिया, फिर ये इसका आंसर ढूंढो, इसके बाद दूसरा सम आप कैलकुलेट करना। चलो यहाँ पे मैं दूसरा सम एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, ध्यान रखना बच्चों। दूसरा एक एग्जाम्पल मैं जितना भी आपको यहाँ पे कैलकुलेट करके दिखा रहा हूं, बाद में जो होमवर्क दे रहा हूं वो आप तुरंत ही करना, तो ही आपको समझ में आएगा। चलो यहाँ पे एग्जाम्पल 1 हमने पीछे किया, फिर एग्जाम्पल 2 मैंने अभी आपको होमवर्क में दिया हुआ है, ये एग्जाम्पल 2 है जो मैंने आपको होमवर्क में दिया है, इसका आंसर आप ढूंढोगे। चलो अब मैं यहाँ पे एग्जाम्पल 3 आपको करवाऊंगा। एग्जाम्पल 3, एग्जाम्पल 3 में क्या होगा, देखो फॉर्मूला यहाँ पे लिखे हुए हैं। एग्जाम्पल 3 में क्या होगा, कोई एक बिल्डिंग होगी, ये बिल्डिंग की हाइट पर से, ये बिल्डिंग की हाइट पर से t equals to 0 second पे कोई एक ऑब्जेक्ट को फ्री फॉल किया जा रहा है, ऑब्जेक्ट को फ्री फॉल किया जा रहा है। फिर after 1 second, after 1 second दूसरे ऑब्जेक्ट को फ्री फॉल किया जा रहा है। तो सिंपल सी बात है बच्चों, जो पहले फ्री फॉल किया हुआ है, वो ज़्यादा नीचे पहुँच गया होगा और वन सेकेंड के बाद जो फ्री फॉल किया हुआ है, वो थोड़ी देर के बाद नीचे पहुंचेगा। समझ में आ रहा है? बहुत सिंपल सी बात है, देखो। अब ऑब्जेक्ट को फ्री फॉल किया है तो आपको मालूम है जब आप ऑब्जेक्ट को छोड़ दोगे, फ्री फॉल कर दोगे, तो ऑब्जेक्ट जो नीचे पर यहाँ पे गिर रहा है, तो स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में पहले ऑब्जेक्ट की velocity, initial velocity V naught one क्या होगी? ज़ीरो होगी। जो ऑब्जेक्ट फ्री फॉल होते हैं, जिसको आप छोड़ दोगे अपने हाथ में से, तो स्टार्टिंग में पहले ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी ज़ीरो होगी। उसी तरह से दूसरे ऑब्जेक्ट को भी अपने हाथ में से छोड़ दिया है, तो स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में initial velocity V zero two, second object की इनिशियल वेलोसिटी भी ज़ीरो होगी। तो आपने हाथ में से छोड़ दिया है दोनों ऑब्जेक्ट को, तो स्टार्टिंग में इनिशियल वेलोसिटी दोनों की ज़ीरो ज़ीरो है। फिर क्या होगा, ये ऑब्जेक्ट नीचे गिरने लगे। तो आपको मालूम है जब कोई ऑब्जेक्ट नीचे गिरता है, फ्री फॉल होता है, तब उसका जो एक्सेलरेशन होता है वो हो जाता है प्लस जी जितना 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। और ये ऑब्जेक्ट भी नीचे गिर रहा है, इसका एक्सेलरेशन हो जाएगा 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। दोनों ऑब्जेक्ट नीचे गिर रहे हैं। पहले स्टार्टिंग में दोनों ऑब्जेक्ट कहाँ पे थे? स्टार्टिंग में दोनों ऑब्जेक्ट यहाँ पे बिल्डिंग के टॉप पे थे। फिर मैंने इसको छोड़ दिया है, तो ये दोनों ही ऑब्जेक्ट नीचे आ रहे हैं। तो उसका एक्सेलरेशन आपको मालूम है। फिर उसकी जो यहाँ पे वेलोसिटी दी है, इनिशियल वेलोसिटी, वो भी आपको मालूम है। और ऑब्जेक्ट को कब मैंने फ्री फॉल किया वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। और ये बिल्डिंग की हाइट बहुत ही ज्यादा है, मान लो ये बिल्डिंग की हाइट है 500 मीटर, बिल्डिंग की हाइट है 500 मीटर मान लो। चलो अब यहाँ पे आपको ढूंढना होगा t equals to three second पे, t equals to three second पे centre of mass, centre of mass कहाँ पे होगा? T equals to three second पे सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होगा, उसकी पोजीशन ढूंढनी है। T equals to three second पे सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होगा, उसकी पोजीशन ढूंढनी है। तो होगा क्या, देखो बच्चों, t equals to three second पे फर्स्ट ऑब्जेक्ट इतना नीचे पहुँच गया है और ये सेकंड ऑब्जेक्ट यहाँ पे पहुँचा हुआ है। क्यों? क्योंकि ये लेट यहाँ पे लेट फ्री फॉल हुआ था, ये पहले फ्री फॉल हो गया था तो फ़र्स्ट ऑब्जेक्ट ज़्यादा नीचे पहुँच गया है, दूसरा ऑब्जेक्ट थोड़ा अभी ऊपर है। तो हमें क्या ढूंढना है? T equals to three second पे ये दोनों ऑब्जेक्ट का सेंटर ऑफ़ मास। तो सिंपल सी बात है बच्चों, पहले आपको क्या ढूंढना पड़ेगा? पहले आपको t equals to three second पे पहला ऑब्जेक्ट कहाँ पे पहुँचा है उसकी पोजीशन ढूंढनी है, और t equals to three second पे दूसरा ऑब्जेक्ट कहाँ पे पहुँचा है उसकी पोजीशन भी ढूंढनी है। तो आपको t equals to three second पे दोनों ऑब्जेक्ट की पोजीशन पहले ढूंढ लेनी है। तो चलो अब हम क्या करेंगे, फ़र्स्ट ऑब्जेक्ट की बात मैं करूँगा। फ़र्स्ट ऑब्जेक्ट की बात, फ़र्स्ट ऑब्जेक्ट की initial velocity v zero one zero है। फिर एक्सेलरेशन की बात करेंगे तो एक्सेलरेशन हम ले रहे हैं 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर जितना, और टाइम ले रहे हैं यहाँ पे थ्री सेकेंड, क्योंकि ये तो स्टार्टिंग ज़ीरो से ही गिर रहा है नीचे। तो यहाँ पे आपको जो नेट टाइम लेना है वो होगा t minus zero means three second, क्योंकि ये ज़ीरो सेकेंड से ही नीचे गिरना स्टार्ट कर दिया है। तो आफ्टर थ्री सेकेंड, तो फाइनल टाइम क्या है थ्री सेकेंड, और स्टार्टिंग का टाइम क्या था गिरने का टाइम ज़ीरो, तो final time minus initial time three minus zero means three second पे, जिसको मैं लिखूँगा यहाँ पे टी वन। ये आपको ट्रैवलिंग टाइम मिला, फ़र्स्ट ऑब्जेक्ट का ट्रैवलिंग टाइम क्या है थ्री सेकेंड। अब उसकी पोजीशन चाहिए तो मैं यहाँ पे लिखूँगा x one equals to displacement का फॉर्मूला है बच्चों v zero one t plus half A t square, ये फॉर्मूला है डिस्प्लेसमेंट का। यहाँ पे आप जैसे ही वी, ये we zero one वो तो ज़ीरो है, तो ज़ीरो इंटू टाइम तो ये हो जाएगा ज़ीरो प्लस हाफ एक्सेलरेशन की वैल्यू 9.8 है और टी वन जो मिलेगा वो है थ्री का स्क्वायर। तो इसको आप सिंप्लीफाई करोगे बच्चों तो यहाँ पे आपको आंसर मिलेगा 44.1, 44.1 मीटर। तो ये फर्स्ट ऑब्जेक्ट कितना नीचे पहुँच गया है, यहाँ स्टार्टिंग से फर्स्ट ऑब्जेक्ट कितना नीचे पहुँच गया है 44.1 मीटर, इतना वो नीचे पहुँच गया है। अब दूसरा ऑब्जेक्ट, दूसरे ऑब्जेक्ट की बात होगी सेकेंड ऑब्जेक्ट की बात होगी तो सेकेंड ऑब्जेक्ट की इनिशियल वेलोसिटी क्या है? ज़ीरो है। उसका एक्सेलरेशन भी क्या है? 9.8 है। अब उसका जो ट्रैवलिंग टाइम होगा वो क्या होगा? तो थ्री सेकेंड फाइनल टाइम है, लेकिन वो निकला कब? वो निकला वन सेकेंड पे। तो माइनस वन सेकेंड में करूँगा, final time minus initial time, तो उसका ट्रैवलिंग टाइम जो मिलेगा वो होगा टू सेकेंड, वो होगा टू सेकेंड। तो यहाँ पे अब उसकी पोजीशन चाहिए एक्स टू, तो V zero two into T two plus half A T two square. समझ में आ रहा है बच्चों? तो जैसे ही आप यहाँ पे वैल्यू पुटअप करोगे ये जीरो हो जाएगा प्लस हाफ, यहाँ पे 9.8 और यहाँ पे हो जाएगा ये टू स्क्वायर। तो आप यहाँ पे इसका सिंप्लीफिकेशन करोगे तो आपको यहाँ पे 19.6, 19.6 मीटर आंसर मिलेगा। यहाँ पे देख लो, सिंप्लीफाई करके देख लो, आपको 19.6 आंसर मिलेगा। तो दूसरा ऑब्जेक्ट कहाँ पे पहुँचा है? दूसरा object t equals to three second पे 19.6 पे पहुँचा है और first object t equals to three second पे 44.1 पे पहुँचा है। तो दोनों की पोजीशन आपको मिल गई, लेकिन कब? T equals to three second पे मिली है। ये जो भी हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया वो t equals to three second पे कैलकुलेट हुआ है। अब आपको सेंटर ऑफ मास चाहिए था, आपको क्या चाहिए था? यहाँ पे सेंटर ऑफ मास चाहिए था, कब? T equals to three second पे। तो at t equals to three second, at t equals to three second centre of mass की पोजीशन चाहिए। तो फॉर्मूला बहुत इजी है, M one X one plus M two X two upon M one plus M two. यहाँ पे दोनों ऑब्जेक्ट के मास भी मैं दे देता हूँ। फर्स्ट ऑब्जेक्ट का जो मास होगा वन किलोग्राम, दूसरे ऑब्जेक्ट का जो मास होगा टू किलोग्राम होगा। चलो दोनों का मैं मास भी यहाँ पे लिख, लिख के दे देता हूँ आपको। तो यहाँ पे एम वन की वैल्यू वन लिखेंगे, एक्स वन जो है वो यहाँ पे 44.1 मिला है, 44.1 मिला है वो लिखेंगे, प्लस एम टू जो होगा वो है यहाँ पे टू किलोग्राम लिखेंगे, और एक्स टू जो है एक्स टू वो 19.6 मिला है, वो हम यहाँ पे लिख देंगे, डिवाइड बाय वन प्लस टू कर देंगे। यहाँ पे हम कर देंगे वन प्लस टू, क्योंकि one kilogram and two kilogram. इसको अब आप सिंप्लीफाई करोगे, आपको यहाँ पे आंसर मिलने वाला है एक C M equals to twenty seven point seventy seven metre. ये आपको आंसर मिला, इतने मीटर ये आपको आंसर मिला। लेकिन ये आंसर कब मिला? जब टाइम, यहाँ पे मैंने दिखाया हुआ है, देखो, जब time t equals to three second है, जब time t equals to three second है, तब आपको सेंटर ऑफ मास की पोजीशन मिल गई twenty seven point seventy seven. समझ में आ रहा है? ये सेंटर ऑफ मास की पोजीशन मिल गई जब टाइम थ्री सेकेंड है। जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा वैसे वैसे मीन्स टाइम जैसे जैसे चेंज होगा वैसे वैसे सेंटर ऑफ मास की पोजीशन भी चेंज होगी। लेकिन यहाँ पे जो आपको ये डिस्टेंस मिला ना बच्चों, ये टॉप पोजीशन से, बिल्डिंग की टॉप पोजीशन जिसको हमने लिया है जीरो कोऑर्डिनेट, ये ऊपर जीरो कोऑर्डिनेट है, यहाँ पे x इक्वल्स टू जीरो लिया हुआ है हमने। फिर जैसे जैसे आप नीचे जाओगे वैसे वैसे डिस्टेंस बढ़ता जाएगा। तो यहाँ मीन्स बिल्डिंग की टॉप पोजीशन से ये कितने नीचे, ये नीचे मिला twenty seven point seven metre, इतना नीचे, ऊपर से इतना नीचे, नीचे की डायरेक्शन में ये सेंटर ऑफ मास मिलेगा। समझ में आ रहा है? ये हुई हमारी यहाँ पे थर्ड सेकंड पे बात। देखो बच्चों, यहाँ पे कोई भी डाउट है, ये फिर से देखोगे आप वीडियो, फिर से वीडियो देखोगे तो तुरंत आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें हमें क्या करना है। समझ में आ रहा है बच्चों? तो यहाँ पे t equals to three second पे पहले ऑब्जेक्ट की पोजीशन ढूंढ ली, t equals to three second पे दूसरे ऑब्जेक्ट की पोजीशन ढूंढ ली। एक बार दोनों की पोजीशन x one x two हमें मिल जाती है तो t equals to three second पे सेंटर ऑफ मास की पोजीशन भी मिल जाती है। बहुत ही इजी है। देखो जैसे ही मैं यहाँ पे टाइम चेंज करूंगा ये दोनों की पोजीशन चेंज होगी और सेंटर ऑफ मास की पोजीशन भी चेंज होगी। टाइम चेंज होगा उसके मुताबिक यहाँ पे पोजीशन भी चेंज होती रहेगी। समझ में आ रहा है बच्चों? और ये सब में आगे क्या पूछा है, ये सम के अंदर आगे पूछा है t equals to three second पे ही, t equals to three second पे ही सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी भी ढूंढ लो t equals to three second पे। समझ में आ रहा है? यहाँ पे आपको ढूंढना है अब t equals to three second पे सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी। तो चलो आप यहाँ पे एक्स्ट्रा ये भी सेकंड केस भी मैं आपको पढ़ा दूं। T equals to three second पे, ये सेकंड सम है इसके अंदर वाला, t equals to three second पे आपको ढूंढना है velocity of centre of mass. यहाँ पे velocity of centre of mass ढूंढना है, लेकिन कब? T equals to three second पे। तो अब फर्स्ट ऑब्जेक्ट की बात होगी पहले। तो फर्स्ट ऑब्जेक्ट में इनिशियल वेलोसिटी क्या है बच्चों? फर्स्ट ऑब्जेक्ट में इनिशियल वेलोसिटी है v zero one zero metre per second, और फर्स्ट ऑब्जेक्ट नीचे जा रहा है तो उसका एक्सेलरेशन क्या होगा? फ्री फॉल हो रहा है तो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। और टाइम कितना लेना है? ट्रैवलिंग टाइम, ट्रैवलिंग टाइम आपको लेना है यहाँ पे three minus zero, final minus initial time equals to three second. समझ में आ रहा है बच्चों? अब आपको ढूंढना है फाइनल वेलोसिटी। तीन सेकंड पे फाइनल वेलोसिटी क्या होगी? Final velocity at three second, जिसको मैं we one बोल रहा हूं। तो वेलोसिटी का फॉर्मूला है v zero one plus A T. ये फॉर्मूला है, आपको मालूम होगा v equals to v zero plus A T, ये फॉर्मूला यहां पे। तो यहां पे मैं वैल्यू पुटअप कर दूंगा। देखो we zero one तो जीरो है, ए नाइन पॉइंट एट है, और टाइम जो है वो टाइम कितना है, ट्रैवलिंग टाइम यहाँ पे T one time, travelling time है थ्री सेकेंड। तो अब आपको वेलोसिटी मिल जाएगी, तीन सेकेंड पे वेलोसिटी आपको मिल जाएगी। यहां पे वेलोसिटी आपको मिल गई twenty nine point four metre per second. लेकिन ये वेलोसिटी कब मिली? T equals to three second पे। उसी तरह से दूसरे ऑब्जेक्ट की भी बात होगी। सेकेंड ऑब्जेक्ट जो होगा, सेकेंड ऑब्जेक्ट उसमें हम यहां पे लिख रहे हैं उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या होगी? Zero metre per second second object की। फिर उसका एक्सेलरेशन भी क्या होगा? फ्री फॉल हो रहा है तो 9.8 metre per second square. Time, travelling time क्या होगा? तो तीन सेकंड पे हमें ढूंढना है, लेकिन वो निकला था एक सेकंड बाद, तो उसने तो दो सेकंड ट्रैवलिंग किया है। तो दो सेकंड में ट्रैवलिंग किया तो कितनी वेलोसिटी होगी? यहां पे v two equals to final velocity after three second यहां पे, तो v zero two plus A T two, तो यहां पे जीरो प्लस ये नाइन पॉइंट एट इंटू यहां पे मैं लिखूंगा टू, तो यहां पे आपको मिल जाएगा ये nineteen point six metre per second. तो ये वेलोसिटी मिली दूसरे ऑब्जेक्ट की तीन सेकंड बाद। तीन सेकंड बाद पहले ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी ये है, तीन सेकंड बाद दूसरे ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी ये है। अब तीन सेकेंड पे हमें क्या ढूंढना था? सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी। तीन सेकेंड पे हमें ढूंढना था सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी, तो बहुत ही इजी है, M one V one plus M two V two divide by M one plus M two. आप जैसे ही वैल्यू रख दोगे तो एम वन क्या होगा बच्चों? एम वन यहाँ पे दिया हुआ है वन किलोग्राम। We one क्या होगा? तीन सेकंड पे वी वन होगा twenty nine point four. M two क्या होगा? एम टू होगा टू किलोग्राम। और we to क्या होगा? नाइनटीन पॉइंट सिक्स। फिर M one plus M two, तो वन प्लस टू करोगे आप यहाँ पे, वन प्लस टू। समझ में आ रहा है? देख लो आप इसको सिंप्लीफाई करो, आपको यहाँ पे आंसर मिलेगा twenty two point eighty seven. आपको यहाँ पे आंसर मिलेगा twenty two point eighty seven metre per second. ये velocity of centre of mass, centre of mass की वेलोसिटी आपको मिल गई, लेकिन कब? At t equals to three second, क्योंकि दोनों ऑब्जेक्ट नीचे आ रहे हैं, दोनों ऑब्जेक्ट नीचे आ रहे हैं तो उसके साथ साथ सेंटर ऑफ मास भी नीचे आ रहा होगा, तो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी भी होगी twenty two point eighty seven, लेकिन ये t equals to three second पे है। समझ में आ रहा है बच्चों? तो यहाँ पे हमने क्या ढूंढा? देखो हमने यहाँ पे t equals to three second पे सेंटर ऑफ मास की पोजीशन ढूंढ ली और t equals to three second पे सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी भी ढूंढ ली। ये सम कुछ भी डाउट है दो बार वीडियो देखो, लेकिन एक बार ये आपको कंप्लीटली समझ में आ जाना चाहिए। चलो आप हम मैं आपको इसमें डेटा चेंज करके, इसमें ही डेटा चेंज करके आपको एक सम दे रहा हूं। देखो मैं यहाँ पे ये एग्जाम्पल थ्री था, अब मैं एग्जाम्पल फोर यहां पे दे रहा हूं, इसमें ही डेटा चेंज कर देता हूं, आप कैलकुलेट करो चलो और मुझे आंसर बताना। ये एग्जाम्पल फोर, इसके अंदर यहां पे मैं लिख रहा हूं एग्जाम्पल फोर में, एग्जाम्पल फोर में मैं लिख रहा हूं यहां पे M one mass two kilogram, M two mass, M two जो मास होगा वो होगा थ्री किलोग्राम। फिर एम वन जो है वो फ्री फॉल हो रहा है t equals to zero second पे, t equals to zero second पे ये फ्री फॉल हो रहा है, नीचे गिर रहा है, हम इसको फ्री फॉल कर रहे हैं। और ये जो है ये टी वन यहाँ पे जीरो सेकेंड, ये टी टू, ये फ्री फॉल हो रहा है वन पॉइंट 1 सेकेंड पे। ये फ्री फॉल हो रहा है 1.1 सेकेंड पे। समझ में आ रहा है? या तो एक काम करते हैं, यहाँ पे आप 0.1 ले लो, चलो 0.1 सेकेंड पे ये फ्री फॉल हो रहा है। यहाँ पे ये m1 है 2 किलोग्राम, 0 सेकेंड पे फ्री फॉल हुआ, m2 3 kilogram, 0.1 second, 0.1 second पे फ्री फॉल हुआ। समझ में आ रहा है? ये 0 सेकंड पे नीचे गिरा, ये 0.1 सेकंड पे नीचे गिरा, दोनों ही फ्री फॉल हो रहे हैं। अब आपको ढूंढना है यहाँ पे t equals to 2 second पे, t equals to 2 second पे सेंटर ऑफ मास की पोजीशन मीन्स एक सी एम ढूंढना है और आपको वी सी एम भी ढूंढना है, लेकिन कब? T equals to 2 second पे। और फ्री फॉल हो रहा है तो एक्सीलरेशन क्या होगा? सिंपल सी बात है, 9.8 ही लोगे। समझ में आ रहा है? एक्सीलरेशन फ्री फॉल, जब भी मैंने फ्री फॉल वर्ड यूज किया है तो एक्सीलरेशन क्या होगा? 9.8, मास दे दिया है। फ्री फॉल पे इनिशियल वेलोसिटी क्या होती है? जब भी कोई ऑब्जेक्ट को आप हाथ में से छोड़ोगे तो इनिशियल वेलोसिटी क्या होगी? 0। वो भी सिंपल है, तो दोनों की इनिशियल वेलोसिटी भी 0 होगी, दोनों का एक्सीलरेशन भी 9.8 होगा, मास दे दिया है। और कब वो फ्री फॉल हुए? ये 0 सेकंड पे फ्री फॉल हुआ, ये 0.1 सेकंड पे फ्री फॉल हुआ, वो भी मैंने यहाँ पे दे दिया है। तो आप ये पूरा सम यही मेथड से करोगे और मुझे आंसर दोगे। हम नेक्स्ट लेक्चर में इसका आंसर डिस्कस करेंगे। ओके, तो ये यहाँ पे 4 सम बड़े-बड़े कंप्लीट हुए।